राजनीति विज्ञान विषय में हम लोग HARYANA PGT वर्ष 2019 का प्रश्न पत्र हल कर रहे थे। इसके पहले भाग में हमने इक्यानवे से 120 तक के प्रश्नों को हल किया था। अब हम इसके दूसरे भाग में 121 से 150 तक के प्रश्नों को हल करेंगे। 121वां प्रश्न है, निम्नांकित विद्वानों में से किसने अध्यक्षात्मक शासन व्यवस्था को एक व्यक्ति कार्यपालिका कहा है? आप जानते हैं कि अमेरिका में प्रेसिडेंशियल फॉर्म ऑफ गवर्नमेंट यानी कि अध्यक्षात्मक शासन व्यवस्था चलती है, जहां पर राष्ट्रपति राज्य और सरकार दोनों का अध्यक्ष होता है, जबकि भारत ब्रिटेन में संसदीय प्रणाली चलती है। लेकिन इस व्यवस्था को किसी विद्वान ने एक व्यक्ति कार्यपालिका कहा है, वह कौन सा विचारक है, हमें उसका नाम बताना है। इसके विकल्प हैं Arend Lijphart, Maurice Duverger, Gilchrist, Walter Bagehot. इसका सही उत्तर है अरेंड लिजफार्ट। इसका पहला विकल्प सही उत्तर है। अरेंड लिजफार्ट ने अध्यक्षात्मक शासन व्यवस्था को एक व्यक्ति कार्यपालिका कहा है। अगला प्रश्न है, परत के संघवाद शब्दावली किस प्रकार के संघवाद के लिए प्रयुक्त होती है? यानी कि हमें बताना है कि संघवाद का कौन सा रूप है जिसे हम लेयर केक फेडरलिज्म कहते हैं। इसका विकल्प है दोहरा संघवाद, सहयोगी संघवाद, रचनात्मक संघवाद, सौदेबाजी का संघवाद। लेयर केक फेडरलिज्म जो है वह दोहरा संघवाद यानी कि डुअल फेडरलिज्म को कहा जाता है, यानी कि विकल्प क इसका सही उत्तर है। इस प्रश्न की व्याख्या आप देख सकते हैं। Dual federalism also referred to as layer cake federalism, where government power is divided into the federal and state government, यानी कि जहां पर जो पावर है वो सेंटर यानी कि केंद्र और राज्यों में विभाजित होती है। The division is clear and divine and defined. जो डिवीजन होता है, विभाजन होता है, वो बिल्कुल स्पष्ट होता है, परिभाषित होता है। And the power are distinct outlined in the constitution. और जो शक्तियां हैं वो विभाजित की जाती हैं, उनका अंतर स्पष्ट रूप से होता है वहां के संविधान में। तो दोहरा संघवाद जो है केंद्र और राज्यों के बीच में शक्तियों को विभाजन, शक्तियों के विभाजन को लेकर है, जिसका प्रावधान संविधान में स्पष्ट रूप से लिखित होता है। अगला प्रश्न है, निम्नांकित में से कौन सा विचारक स्थापित संप्रभुता और अर्जित संप्रभुता में भेद करता है? यानी कि वह कौन सा विचारक है जिसे, जिसने सोवरेनिटी यानी कि संप्रभुता को दो भागों में विभाजित किया है, एक इंस्टीट्यूशन और दूसरा एक्विजिशन, यानी कि एक स्थापित और दूसरा अर्जित। इसके विकल्प हैं Thomas Hobbes, James Buchanan, Machiavelli, Harold Laski. इसका सही उत्तर है थॉमस हॉब्स। हॉब्स ने कहा है कि जो सॉवरेनिटी होती है, संप्रभुता होती है, वो दो तरह से विभाजित होती है, एक स्थापित यानी कि बाय इंस्टीट्यूशन और दूसरा बाय एक्विजिशन। इस प्रश्न की व्याख्या आप दे सकते हैं। Hobbes describe two way in which sovereignty comes to exist, यानी कि जो संप्रभुता है वो दो तरीकों से अस्तित्व में आती है, sovereignty by institution and sovereignty by acquisition. Sometimes in Leviathan it seems that sovereignty by institution consists of the covenant among all and only the subject of the Commonwealth, and that sovereignty by acquisition does not. तो इस तरह से अर्जित और स्थापित दो तरह की संप्रभुता की बात थॉमस हॉब्स के द्वारा की गई है। अगला प्रश्न है, निम्नांकित में से कौन सा विचारक संसाधनों की समानता का खंडन करता है? यानी कि कौन सा विचारक है जो जो संसाधनों की समानता का विरोधी है? इसके विकल्प हैं John Rawls, Ronald Dworkin, Eric Roski, Michael Walzer. इसका सही उत्तर है माइकल वॉल्जर। माइकल वॉल्जर ने एक कॉन्सेप्ट दिया है डिस्ट्रीब्यूटिव जस्टिस का, और उसमें वह कहता है कि जो संसाधनों की समानता का है वो सही विचार नहीं है। तो यहाँ पर विकल्प घ इसका सही उत्तर है। इसकी व्याख्या दे सकते हैं। Walzer explore the concept of distributive justice which concern the fair allocation of goods and resources in society, यानी कि जो संबंधित है कि जो हमारी वस्तुएं हैं, जो हमारे संसाधन हैं, उनका फेयर एलोकेशन होना चाहिए, कोई समानता नहीं होनी चाहिए, बल्कि जिसको जिस चीज की जरूरत है उस हिसाब से उसको वस्तुएं और संसाधन मिलने चाहिए। He argues against the idea of single universal principle of justice, यानी कि एक समान सिद्धांत, एक सार्वभौमिक सिद्धांत को अपना रहे हो वो सही नहीं है। Can be applied uniformly across all sphere of life, यानी कि जीवन के हर क्षेत्र में आप एक जैसा व्यवहार कर रहे हो संसाधनों के वितरण में, वो सही नहीं है। इसलिए यहाँ पर विकल्प जो घ है माइकल वॉल्जर जो है वह संसाधनों की समानता का खंडन करता है। इसकी व्याख्या को आप नोट कीजिएगा। अगला प्रश्न है, तेलंगाना राज्य विधान परिषद में सीटों की संख्या है। इसके विकल्प हैं बत्तीस, छत्तीस, चालीस, चौवालीस। आप जानते हैं कि तेलंगाना राज्य का निर्माण 2014 में आंध्र प्रदेश से अलग राज्य का निर्माण किया गया था और तेलंगाना राज्य में जो विधान परिषद की सीटें हैं वह है आपकी चालीस। विकल्प ग इसका सही उत्तर है।
इस प्रश्न की व्याख्या भी दे सकते हैं कि यहाँ पर लिखा है कि 14 members are indirectly elected by the state legislature. आप जानते हैं कि जो विधान परिषद होती है वहां पर जो स्टेट लेजिस्लेचर यानी कि विधान सभा के जो सदस्य हैं उनके लिए कुछ सीट आरक्षित होती हैं, कुछ सीटें लोकल अथॉरिटीज के लिए होती हैं, कुछ सीटें कुछ सीटें ग्रेजुएट्स के लिए होती हैं, कुछ टीचर का प्रतिनिधित्व वहां पर होता है और कुछ चीजें जो हैं सॉरी कुछ सीटें जो होती हैं वो राज्यपाल जी के द्वारा मनोनीत होती हैं। तो इस तरह से चौदह सीटें directly sorry indirectly elected by the state legislature, चौदह सीटें जो हैं लोकल अथॉरिटीज को दे रखी हैं, तीन जो है ग्रेजुएट कॉन्स्टिट्यूंसीज है और तीन जो है टीचर कॉन्स्टिट्यूंसी है और छह सीटें जो हैं वह गवर्नर के द्वारा मनोनीत की जाती हैं। अगला प्रश्न है, भारत सरकार कार्य आवंटन नियम 1961 के अनुसार मंत्रिमंडलीय सचिवालय को आवंटित भारत सरकार का कार्य, यहाँ पर एक स्थान छोड़ा है, को आवंटित किया जाता है और सदा उन्हें आवंटित किया जाएगा। तो यहाँ पर विकल्प है राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, गृह मंत्री, कैबिनेट सचिव। तो इसका सही उत्तर है प्रधानमंत्री। तो यहाँ पर विकल्प ख इसका सही उत्तर है। तो ये जो भारत सरकार कार्य आवंटन नियम उन्नीस सौ इकसठ है उसमें जो मंत्रिमंडलीय सचिवालय को आवंटित भारत सरकार का कार्य है वह प्रधानमंत्री को आवंटित किया जाता है और सदैव किया जाएगा। इसकी व्याख्या दे सकते हैं। मंत्रालय द्वारा व्यवसाय का निपटान अन्य विभागों के साथ परामर्श और प्रधानमंत्री, कैबिनेट और उसकी समितियों और राष्ट्रपति को मामले प्रस्तुत करने के संबंध में इन नियमों के प्रावधानों के अधीन है सभी व्यवसाय आवंटित किए गए हैं। तो इस तरह से ये उन्नीस सौ इकसठ का जो भारत सरकार कार्य आवंटन नियम है उसमें जो है प्रधानमंत्री को यह शक्ति दे रखी है कि वो किस तरह से जो है उस विभाग को चलाएं। अगला प्रश्न है, निम्नांकित में से कौन मानता है कि सकारात्मक स्वतंत्रता की अवधारणा के बारे में रूसोवादी रूपरेखा को अपनाने में यह खतरा है कि इससे सर्वाधिकारवाद को बढ़ावा मिल सकता है? इसके विकल्प हैं Rolf Miliband, Milton Friedman, Charles Taylor, Isaiah Berlin. तो सकारात्मक स्वतंत्रता को अपनाने से रूसोवादी रूपरेखा को का खतरा बढ़ जाएगा, यानी कि कहीं ना कहीं सर्वाधिकारवादी धारणा बढ़ जाएगी, ऐसा मानना है चार्ल्स टेलर का। विकल्प गो इसका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, निम्नांकित में से किसे जॉन रॉल्स न्याय के सिद्धांत का प्राथमिक विषय की संज्ञा देते हैं? इसके विकल्प हैं मूल स्थित, मूल संरचना, विशेष पूर्वता क्रम और चौथा है न्याय उचितता के रूप में। जॉन रॉल्स ने न्याय के सिद्धांत में जो प्राथमिक विषय की संज्ञा दी है वो बेसिक स्ट्रक्चर, मूल संरचना को दी है। यहाँ पर विकल्प ख इसका सही उत्तर है, मूल संरचना यानी कि बेसिक स्ट्रक्चर ऑफ सोसाइटी। यहाँ पर आप देख सकते हैं the basic structure of society के बारे में कहते हैं justice as fairness aims to describe a just arrangement of the major political and social institution of a liberal society, कि किस तरह से एक उदारवादी समाज में हम राजनीतिक और सामाजिक संस्थाओं को अरेंज कर सकते हैं ताकि हमको न्याय निष्पक्षता के रूप में प्राप्त हो जाए। The political constitution, the legal system, the economy, the family and so on Rawls calls the arrangement of these institution is society basic structure. तो ये जो अरेंजमेंट होगा किसी भी समाज में, वहां सामाजिक, कानूनी, आर्थिक, परिवार, इन सब का अरेंजमेंट जो है रॉल्स कहते हैं कि बेसिक स्ट्रक्चर के अंतर्गत आता है, इसे वो मूल संरचना कहते हैं। तो यहाँ पर विकल्प ख जो है मूल संरचना पर जोर देते हुए जॉन रॉल्स न्याय के सिद्धांत का प्राथमिक विषय की उसे संज्ञा देते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नांकित विचारकों में से किसने राजनीतिक निर्णय की प्रक्रिया में आर्थिक प्रतिरूपों यानी कि इकोनॉमिक मॉडल का प्रयोग किया है? इसके विकल्प हैं Robert Dahl, Alvin Toffler, Harold Lasswell, Anthony Downs. इसका सही उत्तर है एंथोनी डाउन्स। एंथोनी डाउन्स ने राजनीतिक निर्णय की प्रक्रिया में आर्थिक प्रतिरूपों का प्रयोग किया है। विकल्प घ इसका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, निम्नांकित में से किसका यह मानना रहा है कि राज्य के नीति निर्देशक तत्वों की विषय वस्तु एक सीमा तक उपनिवेशवाद विरोधी क्रांति की देन थी? इसके विकल्प हैं Morris Jones, K C Wheare, Granville Austin, Myron Weiner. इस प्रश्न का सही उत्तर है ग्रेनविल ऑस्टिन। ऑस्टिन ने कहा कि जो भारतीय संविधान के राज्य के नीति तत्व हैं वो एक सीमा तक उपनिवेशवाद विरोधी क्रांति की देन है, कि जो उपनिवेशवाद रहा भारत ब्रिटिश सरकार का, और उसके बाद भारत ने देखा भारत में जो है किस तरह से हमको कल्याणकारी राज्य की स्थापना करनी है, तो ये जो राज्य के नीति से तत्व हैं ये कहीं ना कहीं उपनिवेशवाद विरोधी क्रांति की ही देन है कि हमको जब हम आजाद हो जाएंगे उसके बाद किस तरह से अपने समाज का हमको विकास करना है। ग्रेनविल ऑस्टिन की धारणा है। अगला प्रश्न है, निम्नांकित विद्वानों में से किसने भारत को लोकतांत्रिक विकासात्मक राज्य के रूप में परिभाषित किया है? इसके विकल्प हैं Paul Brass, Uday Mehta, Rajni Kothari, James Manner. इस प्रश्न का सही उत्तर है जेम्स मैनर। जेम्स मैनर ने भारत को लोकतांत्रिक विकासात्मक राज्य के रूप में परिभाषित किया है। विकल्प घ इसका सही उत्तर है।
अगला प्रश्न है, निम्नांकित में से किस विद्वान का यह मत है कि भारत में निर्वाचकी राजनीति में सहभागिता ने जातियों के पद सोपान की जगह जातियों के लोकतंत्र की रचना की है? इसके विकल्प हैं सुहास पलसीकर, सुदीप्त कविराज, योगेंद्र यादव, रजनी कोठारी। इस एक स्टेटमेंट दिया है कि भारत में जो निर्वाचकी राजनीति में सहभागिता ने जातियों के पद सोपान की जगह जातियों के लोकतंत्र की रचना की है, ये कथन सुदीप्त कविराज का है। विकल्प क इसका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, निम्नांकित में से किस संसदीय यानी कि लोकसभा निर्वाचन क्षेत्र में लोकसभा निर्वाचन 2019 के लिए सर्वाधिक प्रत्याशी खड़े हुए थे? इसके विकल्प हैं आसनसोल, वेल्लोर, निजामाबाद, अनंतनाग। इस प्रश्न का सही उत्तर है निजामाबाद। तो तेलंगाना की सीट है निजामाबाद, वहां पर ऐसा माना जाता है कि 2019 के जब चुनाव हुए थे तो एक कैंडिडेट खड़े हो गए थे। तो अब चुनाव कराने के लिए हर बूथ पर वहां पर 12 ईवीएम मशीनों को जोड़ा गया था, उसके बाद वहां चुनाव कराए गए थे। इस प्रश्न की व्याख्या देख सकते हैं। इसमें एक प्रत्याशी थे, हर बूथ पर 12 ईवीएम मशीन को जोड़ा गया था ताकि चुनाव को संपन्न कराया जा सके। अगला प्रश्न है, निम्नांकित में से कौन सामाजिक तार्किकता को संघवाद का आधार मानता है? इसके विकल्प हैं Andrew Linklater, William Riker, Louis Tillin, Charles Tarleton. इस प्रश्न का सही उत्तर है विलियम राइकर या विलियम रिकर। उन्होंने सामाजिक तार्किकता यानी कि जो सोशल तार्किकता है उसे संघवाद का आधार माना है। विलियम रिकर इसका सही उत्तर है, विकल्प क। अगला प्रश्न है, निम्नांकित में से किसने यह मत दिया है कि बार बार विरोधाभास के बावजूद भारत में स्थायी रुझान बहुलवाद, क्षेत्रवाद और विकेंद्रीकरण की ओर हैं? इसके विकल्प हैं Paul Brass, Surinder Jodhka, James Manner, E Sreedharan. इस प्रश्न का सही उत्तर है पॉल ब्रास। विचारक पॉल ब्रास ने कहा कि बार बार विरोधाभास के बावजूद भारत में स्थायी रुझान जो है बहुलवाद, क्षेत्रवाद और विकेंद्रीकरण की ओर है। विकल्प को इसका सही उत्तर है। इस प्रश्न में ज्यादातर स्टेटमेंट से संबंधित प्रश्न पूछे गए हैं। थोड़ा सा प्रश्न पत्र अपने आप में टफ प्रश्न पत्र है। अगला प्रश्न प्रश्न है, निम्नांकित विद्वानों में से किसने सर्वप्रथम संसदीय व्यवस्था को प्रधानमंत्री शासन की संज्ञा दी है? यानी कि किस विचारक ने कहा कि जो संसदीय व्यवस्था है वो एक किस्म से प्राइम मिनिस्ट्री गवर्नमेंट है, यानी कि प्रधानमंत्री शासन है। इसके विकल्प हैं Richard Crossman, Mackintosh, Arend Lijphart, Walter Lippmann. इसका सही उत्तर है रिचर्ड क्रॉसमैन। ये कथन रिचर्ड क्रॉसमैन का है कि उन्होंने संसदीय व्यवस्था को प्रधानमंत्री शासन की संज्ञा दी है।
अगला प्रश्न है, शब्द राजनीतिक दल भारत के संविधान में पहली बार अंतःस्थापित किया गया। इसके विकल्प हैं बावनवें संविधान संशोधन द्वारा, पैंसठवें संविधान संशोधन द्वारा, अठहत्तरवें संशोधन द्वारा, इक्यानवे संशोधन द्वारा। भारत में जो राजनीतिक दल है, पॉलिटिकल पार्टी है, उसको संविधान में पहली बार बावनवां संविधान संशोधन उन्नीस में शामिल किया गया, जब एंटी डिफेक्शन लॉ आया था, दल बदल संबंधित कानून दसवीं अनुसूची में। तो बावनवें संशोधन में जो है पॉलिटिकल पार्टी शब्द जो है भारतीय संविधान में शामिल किया गया था। अगला प्रश्न है, निम्नांकित में से किसका मत है कि अधिकारों के सार्वभौमिक सिद्धांत की खोज एक भ्रमित खोज है? यानी कि आप अधिकारों का अगर यूनिवर्सल सिद्धांत खोजना चाह रहे हैं तो आपकी एक भ्रमित खोज है, कभी भी आपको अधिकारों का सार्वभौमिक सिद्धांत मिलने वाला नहीं है। आप एक भ्रमित दिशा में हो, कभी भी आपको इस ओर सफलता नहीं मिलेगी कि आप ऐसे अधिकार बना लो कि वो सब पर लागू हो जाएं। इसके विकल्प हैं Michael Sandel, Iris Morris Young, Quentin Skinner, Michael Walzer. इसका सही उत्तर है माइकल वॉल्जर। माइकल वॉल्जर ने कहा था कि अधिकारों का के सार्वभौमिक सिद्धांत की खोज एक भ्रमित खोज है, ऐसा आप कभी आप कामयाब नहीं हो सकते हो। अगला प्रश्न है, निम्नांकित में से किसने भीमराव अंबेडकर को प्रारूप संविधान की संहिता और संवीक्षा समिति का सभापति यानी कि निर्वाचित और नियुक्त किया? यानी कि भीमराव अंबेडकर जो है वो प्रारूप समिति के अध्यक्ष होंगे, या ऐसा किसने कहा? इसके विकल्प हैं संविधान सभा के अध्यक्ष ने, दूसरा है संविधान सभा के सदस्यों ने, तीसरा है प्रारूप संविधान की संवीक्षा समिति के सदस्यों ने, चौथा है केंद्रीय सरकार ने। तो प्रारूप समिति के अध्यक्ष भीमराव अंबेडकर होंगे, ऐसा जो है प्रारूप समिति के जो संवीक्षा समिति के सदस्य थे उनके द्वारा ये डिसीजन लिया गया था, उनके द्वारा उन्हें नियुक्त किया गया था। अगला प्रश्न है, भारत के संविधान के किस अनुच्छेद के प्रावधान के तहत राज्य निर्वाचन आयुक्त को राज्यपाल द्वारा नियुक्त किया जाता है? इसके विकल्प हैं अनुच्छेद 243 ढ, अनुच्छेद 243 ट का क्लॉज वन, तीसरा अनुच्छेद 243 ठ और चौथा अनुच्छेद 243 ड। तो ड का क्लॉज वन, तो भारतीय संविधान में आप जानते हैं कि राज्य के निर्वाचन आयुक्त जो कि राज्य में त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव को कराते हैं, त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव कराएंगे, राज्य निर्वाचन आयोग होता है, उसका जो मुखिया होता है राज्य निर्वाचन आयुक्त तो होगा, निर्वाचन आयोग का मुखिया राज्य निर्वाचन आयुक्त होता है, तो उसे राज्यपाल द्वारा नियुक्त किया जाएगा। भारतीय संविधान का अनुच्छेद 243 के का क्लॉज वन, यानी कि यहाँ पर 243 ट का क्लॉज वन, विकल्प ख इसका सही उत्तर है।
अगला प्रश्न है, निम्नांकित में से कौन सा विचारक यह मानता है कि परंपरागत राजनीतिक वैज्ञानिक सैद्धांतिक कुपोषण या तथ्यों के अतिरेक से पीड़ित थे? यानी कि जो परंपरागत राजनीतिक विचारक हैं वो कहीं ना कहीं सैद्धांतिकता पर ज्यादा जोर देते थे, उन्होंने सैद्धांतिक पक्ष पर ज्यादा जोर दिया और तथ्यों के अतिरेक मतलब अति तथ्यात्मक बातों पर ध्यान देते थे, उससे पीड़ित थे। इसके विकल्प हैं Karl Popper, David Easton, Dante Germino, Arnold Brecht. तो इसका सही उत्तर है डेविड ईस्टन। डेविड ईस्टन ने ऐतिहासिकवाद और अति अति तथ्यात्मकतावाद को कहा था कि ये राजनीतिक सिद्धांत के पतन के कारण है। अगर आप राजनीतिक सिद्धांत के पतन के सिद्धांत को पढ़ोगे तो वहां पर डेविड ईस्टन यही कहते हैं कि ऐतिहासिकवाद यानी कि सैद्धांतिक जो कुपोषण वाली बात कह रहे हैं और तथ्यों के अतिरिक्त अति तथ्यात्मक हाइपर फैक्चुअल जो था, वो जो विचारक थे वो परंपरागत राजनीतिक विचारक थे, उनसे वो पीड़ित थे। तो यहाँ पर विकल्प को डेविड ईस्टन का यह कथन है। अगला प्रश्न है, निम्नांकित देशों में लोकतंत्र की स्थापना से पूर्व हुई क्रांतियों से संबंधित निम्न में से कौन सा युग्म सही नहीं है? यहाँ पर चार देशों के नाम है और वहां पर जो क्रांतियां हुई उनके नाम है। हमें बताना है कि एक जोड़ा सही नहीं है, वो कौन सा है? पहला मिस्र मखमली क्रांति, दूसरा है ट्यूनिशिया चमेली यानी कि जैस्मिन क्रांति, दूसरा है म्यांमार केसरिया क्रांति, तीसरा है कुवैत नीली क्रांति। तो जब हम देखते हैं कुवैत में, तो कुवैत में नीली क्रांति हुई थी, म्यांमार में केसरिया क्रांति हुई थी और ट्यूनिशिया में जैस्मिन क्रांति हुई थी। लेकिन मिस्र में मखमली क्रांति नहीं हुई थी और जो मखमली क्रांति वो चेकोस्लोवाकिया में हुई थी। तो यहाँ पर मखमली क्रांति चेकोस्लोवाकिया होता तो इसका उत्तर सही होता। इसकी व्याख्या आप दे सकते हैं। चेकोस्लोवाकिया की कम्युनिस्ट पार्टी की एकदलीय सरकार के खिलाफ लोकप्रिय प्रदर्शनों में छात्र और बुजुर्ग संतुष्ट सॉरी असंतुष्ट शामिल थे। इसका परिणाम चेकोस्लोवाकिया में इकतालीस वर्षों के एकदलीय शासन का अंत था। इसके बाद कमांड अर्थव्यवस्था का विघटन और एक संसदीय गणतंत्र में रूपांतरण वहां हुआ था। तो इस तरह से जो चेकोस्लोवाकिया था वो कहीं ना कहीं अपने देश में सुधार चाहता था, जो एकदलीय व्यवस्था थी उसका अंत करना चाहता था और जो वहां पर कमांड इकोनॉमी थी, यानी कि कमांड इकोनॉमी आप समझते हैं कि किस तरह से अर्थव्यवस्था को एक ही ढर्रे पर ढाला जा रहा था, उसका विघटन किया गया और वहां पर संसदीय गणतंत्र यानी कि संसदीय व्यवस्था और गणतंत्र वहां पर लागू होगा, इसका वहां पर प्रारंभ हुआ था। अगला प्रश्न है, निम्नांकित में से कौन यह मानता है कि शक्ति उत्पादक है, अर्थात शक्ति पहचान और व्यक्ति परकता सब्जेक्टिविटी का निर्माण करती है? इसके विकल्प हैं Michel Foucault, Michael Walzer, Robert Nozick, Theda Skocpol. आपने उत्पादकता और पावर, शक्ति, नॉलेज के बारे में पढ़ा था कि माइकल फूकॉल्ट कहते हैं ज्ञान ही शक्ति है, तो उन्होंने ज्ञान को शक्ति से जोड़ने का प्रयास किया है कि किस तरह से जो शक्ति है, पावर है, वो उत्पादकता है और शक्ति पहचान और व्यक्तिपरकता सब्जेक्टिविटी का निर्माण करती है। विकल्प को माइकल फूकॉल्ट इसका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, निम्नांकित में से कौन सी भारतीय पंथ निरपेक्षता की विशेषता नहीं मानी जाती है? यानी कि जो भारत में पंथ निरपेक्षता है, सेकुलरिज्म है, उसमें कौन सी व्यवस्था नहीं है? पहला है इसका बहुमूल्य चरित्र है, दूसरा है यह विशिष्ट सामुदायिक अधिकार को भी स्वीकार करती है, तीसरा है यह सिद्धांतवादी अलगाव के विचार के प्रति वचनबद्ध है, चौथा है यह नैतिक तार्किकता के अलग प्रतिमान के प्रति वचनबद्ध नहीं है। तो जब आप भारतीय पंथ निरपेक्षता यानी कि सेकुलरिज्म को देखेंगे तो वहां पर बहुमूल्य चरित्र है, विशिष्ट सामुदायिक अधिकार को भी स्वीकार करती है और जो सिद्धांतवादी अलगाव के विचार हैं उनको भी के प्रति उनकी वचनबद्धता है। और चौथा कह रहा है कि यह नैतिक तार्किकता के अलग एक प्रतिमान के प्रति वचनबद्ध नहीं है, ये गलत है क्योंकि भाई इसमें नैतिकता भी शामिल है, तो यहाँ पर ये नहीं है, ये कथन गलत है। तो विकल्प घ इसका सही उत्तर होगा कि यह नैतिक तार्किकता के प्रति एक अलग प्रतिमान के प्रति वचनबद्ध नहीं है, ये कथन सही नहीं है, इसकी विशेषता नहीं है। अगला प्रश्न है, सैमुअल ब्रिटन निम्नांकित में से किसे लोकतांत्रिक का आर्थिक परिणाम मानता है? इसके विकल्प हैं राजकोषीय घाटा, शून्य आधारित बजट, सहभागी बजट, राजकोषीय लाभांश। तो सैमुअल ब्रिटन जो है वह राजकोषीय घाटा को लोकतंत्र के आर्थिक परिणाम का आर्थिक परिणाम मानता है। विकल्प को इसका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, निम्नांकित में से किसने यह कहा था कि भारत में मौलिक अधिकार उसकी राष्ट्रीय सुरक्षा की नींव पर निर्भर करते हैं? यानी कि जो हमारे फंडामेंटल राइट्स हैं वो हमारी नेशनल सिक्योरिटी की नींव पर निर्भर करते हैं कि जितना हमारा राष्ट्र सुरक्षित होगा उतने हमको अधिकार मिलते रहेंगे। इसके विकल्प हैं अल्लाद कृष्णा स्वामी अय्यर, दूसरा के एम मुंशी, तीसरे हैं डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, चौथे सी राजगोपालचारी। इस प्रश्न का सही उत्तर है अल्लाद कृष्ण स्वामी अय्यर ने एक बात कही थी कि भारत में मौलिक अधिकार उसकी राष्ट्रीय सुरक्षा की नींव पर निर्भर करते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नांकित विचारकों में से किसका यह तर्क है कि अधिनायक एक ऐसे व्यक्ति का शासन है जिसने प्रमुख रूप से विरासत द्वारा अपना स्थान प्राप्त नहीं किया है, अपितु बल या सामर्थ्य से और सामान्यतः दोनों के संयोजन से प्राप्त किया है। यानी कि एक अधिनायकवादी के बारे में वो कहता है कि एक अधिनायकवादी जो है वो कभी भी विरासत में अपना स्थान प्राप्त नहीं करता है, बल्कि उसने बल यानी कि ज़ोर जबरदस्ती करके या लोगों से सहमत प्राप्त करके इलेक्शन के द्वारा, चुनाव के द्वारा या इन दोनों के द्वारा बल का प्रयोग भी किया और सहमत से भी जो है अपना स्थान प्राप्त किया है। इसके विकल्प हैं Alfred Cowan, Cowan, Herman Herman Finer, Harold Laski, Garner. तो अधिनायकवादी शासन के बारे में जो अधिनायक हो जाते हैं, एक व्यक्ति का शासन है जिसे विरासत में तो नहीं मिला है स्थान, लेकिन उसने बल का या सहमत से या इन दोनों से, बल और सहमत दोनों से स्थान प्राप्त किया है। यह अल्फ्रेड कोवा का कथन है। विकल्प को इसका सही उत्तर है अल्फ्रेड कोवान। अगला प्रश्न है, निम्नांकित में से किस विद्वान ने यह मत दिया है कि कल्याणकारी राज्य बनाने का कोई भी प्रयास अंततोगत्वा सर्वसत्तावाद को जन्म देगा? यानी कि हम वेलफेयर स्टेट बनाने का प्रयास कर रहे हैं, लेकिन एक समय ऐसा आएगा कि जो हम वेलफेयर स्टेट बना रहे हैं कि कहीं ऐसा ना हो जाए कि सर्वसत्तावाद बन जाए। मतलब वेलफेयर स्टेट को लेकर एक आशंका ज़ाहिर की है कि अंततोगत्वा ये सर्वसत्तावाद में को जन्म देगा। इसके विकल्प हैं Michel Foucault, Rolf Miliband, Friedrich Hayek, Robert Nozick. ये प्रसिद्ध जो कथन है ये फ्रेडरिक हेयक का है। उन्होंने कहीं ना कहीं वेलफेयर स्टेट को जो है शंका की नजर से देखा है कि हम उसको बनाने का प्रयास तो कर रहे हैं, लेकिन कहीं ऐसा ना हो कि सर्वसत्तावाद को जन्म देगा। फ्रेडरिक हेयक इसका सही उत्तर है। अगला प्रश्न है, निम्नांकित में से किस स्थान पर भारत के उच्चतम न्यायालय की पीठ पहली बार दिल्ली से बाहर अधिविष्ट हुई? इसके विकल्प हैं हैदराबाद, श्रीनगर, ग्वालियर, भोपाल। तो इसका सही उत्तर है हैदराबाद। तो भारत के बाहर जो है उच्चतम न्यायालय की पीठ पहली बार जो है हैदराबाद में स्थापित हुई थी। विकल्प को इसका सही उत्तर है हैदराबाद। अगला प्रश्न है जो कि इस पेपर का अंतिम प्रश्न है, भारत बनाम इंडिया सर्वप्रथम किसके द्वारा गढ़ा गया? इसके विकल्प हैं Sharad Anantrao Joshi, A R Desai, Kanta Ranadive, N M Joshi. इस प्रश्न का सही उत्तर है शरद अनंतराव जोशी। भारत बनाम इंडिया, तो यहाँ पर दो शब्द है, भारत है दूसरा इंडिया है। जो भारत है वो ग्रामीण परिवेश को दर्शाता है और जो इंडिया है वो अरब, आपका अर्बन यानी कि जो शहरी है उसको दर्शाता है। और इसमें शरद अनंतराव जोशी यही जो कि इकोनॉमिस्ट हैं वो ये बताने का प्रयास करते हैं कि किस तरह से जो शहरी अभिजन हैं उन्होंने भारत के जो ग्रामीण किसान हैं उनको नेग्लेक्ट करने का काम किया है। तो यहाँ पर भारत बनाम इंडिया का जो शब्द गढ़ा सर्वप्रथम वो शरद अनंतराव जोशी ने गढ़ा था। इस प्रश्न की व्याख्या आप देख सकते हैं। He was credited with coining the term Bharat versus India, यानी कि उन्होंने जो है भारत वर्सेस इंडिया का टर्म कॉइन किया, highlighting the neglect of rural farmers, कि किस तरह से जो ग्रामीण किसान हैं उनको नेग्लेक्ट किया गया है बाय अर्बन एलिट्स, यानी कि जो शहरी अभिजन है उनके द्वारा। In his will he left most of his estate of the Shetkari trust which is interested to take his work forward. तो इस तरह से शेतकारी संगठन से भी वो जुड़े हुए व्यक्ति हैं शरद अनंत राव जोशी। तो आज के इस प्रश्न पत्र में, जो कि हरियाणा टीईटी 2019 का प्रश्न पत्र है, जिसे HARYANA PGT 2019 का प्रश्न पत्र भी कहते हैं, लेवल तीन का ये प्रश्न पत्र है। काफी जटिल प्रश्न इसमें है। इस तरह के प्रश्न परीक्षा में पूछे जाते हैं, इसलिए हमको इसी स्तर की तैयारी अपनी रखनी पड़ती है ताकि हमको परीक्षा में सफलता मिल सके। परीक्षाओं में पूछे जाने वाले प्रश्न कभी-कभी बहुत कठिन पूछे जाते हैं और कभी-कभी वो सामान्य स्तर के भी होते हैं, लेकिन हमें अपनी तैयारी उसी लेवल की रखनी पड़ती है। आज के प्रश्न पत्र में हमने तीस प्रश्नों का अध्ययन किया है। इसके पहले भाग में हमने इक्यानवे से एक सौ बीस तक के प्रश्नों का अध्ययन किया था। आज हमने इसके दूसरे भाग में एक सौ इक्कीस से एक सौ पचास तक के प्रश्नों का अध्ययन किया। आप इसी तरह से हमारे चैनल से UGC NET, SET, TGT, PGT, PhD, assistant professor और सभी जो प्रश्न पत्र जो कि पूर्व पूछे गए हैं और अभ्यास प्रश्न पत्र का अध्ययन कर सकते हैं। ये प्रश्न पत्र आपके आगामी प्रतियोगी परीक्षा के लिए महत्वपूर्ण हो सकते हैं। आप इनका निरंतर अध्ययन कीजिए और अपने नोट्स तैयार कीजिए और महत्वपूर्ण चीजों को नोट करने की आपकी आदत होनी चाहिए, क्योंकि बार-बार प्रश्न रिपीट होते हैं और वो हमें परीक्षा में सफलता दिलाते हैं। आज की इस प्रश्न पत्र में इतना ही। धन्यवाद।